तो हेलो गाइस, मेरा नाम है उत्कर्ष। तो आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे इंडियन मार्केट में एसएमसी को यूज़ करना है, ठीक है। और जो भी मैं एंट्री शेयर कर रहा हूँ वो सब हमने लाइव लिए थे। तो ये छः जून का चार्ट है, यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे हमने एंट्री लिया था इस वाले ऑर्डर ब्लॉक पे, प्राइस आई, टैप किया और डायरेक्टली हमने, तो मैं क्या करता हूँ दिन में सिर्फ दो ही ट्रेड लेता हूँ। अगर फर्स्ट इसका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो मैं सेकंड ट्रेड लेता हूँ, अगर सेकंड ट्रेड का भी स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो उसके बाद मैं ट्रेड नहीं लेता हूँ। और अगर ऐसी कंडीशन हो गई कि फर्स्ट इसमें स्टॉप लॉस हिट हो गया और सेकंड इसमें ब्रेक इवन पे चली गई ट्रेड, देन मैं थर्ड पोजीशन की ट्राई करता हूँ। तो आप जो है आप भी यही कर सकते हो। तो अगर एज अ बिगिनर हो तो अगर आपको प्रॉपर डिसिप्लिन से ट्रेडिंग करनी है तो आप भी यही फॉलो करो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर आपने देखा तो ये ट्रेड लेने से पहले मैंने यहाँ पे सेल साइड देख रहा था। तो लॉजिक काफ़ी सिंपल था मेरा सेल साइड को ट्रेड लेने के लिए। एक तो यहाँ पे था ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, तो यहाँ पे लिक्विडिटी थी, प्राइस आई, प्राइस यहाँ पे आई और डायरेक्टली जो हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हुआ। तो मैं खुद जो ये ट्राई करता हूँ कि प्राइस अगर कैंडल के पास क्लोज होती है तो ही एंटर करूँ। तो लॉजिक काफ़ी सिंपल था इस ट्रेड में। यहाँ पे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ, यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक था, पर प्राइस डायरेक्टली जो है जोन के ऊपर क्लोज हुई। तो अगर आप ऑर्डर ब्लॉक पर एंटर कर रहे हो तो वेट करो कि जो कैंडल है वो आपके ऑर्डर ब्लॉक में क्लोज हुए, कैंडल में क्लोज हो जाए, फिर आप जो है आप वहाँ पे एंट्री कर सकते हो। अगर आपको अगर वो ऑर्डर ब्लॉक काफ़ी छोटा है तो आप जो है डायरेक्ट एंट्री कर सकते हो। तो सेकंड ऑर्डर ब्लॉक यहाँ पे था, यहाँ पे बीच में इम्बैलेंस था, तो सब मुझे वैलिड लग रहा था। अगर आपने यहाँ पे देखा तो यहाँ पे एक छोटा सा जो है लिक्विडिटी स्वीप हुआ, लिक्विडिटी स्वीप हुआ और यहाँ पे स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ। तो अगेन मुझे लगा कि यहाँ से प्राइस नीचे की तरफ कंटिन्यू करेगी, तो इसलिए यहाँ पे, तो इसलिए मैंने यहाँ पे एंट्री लिया। तो अगर आपने यहाँ पे जूम करके देखा तो आपको दिखेगा कि इस एरिया में, तो इस जोन पे आप देख सकते हो ये कैंडल क्लोज हुई, फिर हमने वहाँ पे एंट्री लिया, ठीक है। तो हुआ ये कि प्राइस ने किया क्या, यहाँ पे एंट्री हुई, प्राइस घूम के फिर से यहाँ पे ब्रेक इवन पे आ गई, ठीक है। तो मैं हार्डली ब्रेक इवन पे पोजीशन जो है क्लोज करता हूँ। मैं ट्राई करता हूँ कि पूरा एक तो लॉस लूँ या फिर जो अपना टारगेट है वहाँ तक होल्ड कर पाऊँ। तो फिर से प्राइस जो है ब्रेक इवन पे आ गई और फिर प्राइस नीचे गई, यहाँ पे जो है ये लो ब्रेक किया। तो मैंने क्या किया, जो स्टॉप लॉस था वो यहाँ पे लगा दिया ब्रेक इवन पे, ठीक है। तो प्राइस आई और वो भी ब्रेक किया। तो उसके ऊपर तो कोई चांस नहीं था सेल साइड की एंट्री लेने के लिए, सिर्फ यहाँ पे एक और ब्लॉक था, सिर्फ यहाँ पे एक और ब्लॉक था जहाँ से प्राइस ने यहाँ पे रिजेक्शन दिया। तो उसके बाद ये हुआ, ठीक है। उसके बाद अगर आपने देखा इस जोन पे प्राइस ने यहाँ पे लिक्विडिटी स्वीप दिया, फिर बाद में यहाँ पे चेंज ऑफ कैरेक्टर हुआ। और अगर आपको मैं जूम करके दिखाऊंगा इस एरिया पे, तो ये जो चेंज ऑफ कैरेक्टर जहाँ पे हुआ, तो जहाँ पे ये चेंज ऑफ कैरेक्टर हुआ वहाँ पे अगर आपने देखा तो ये जो ऑर्डर ब्लॉक है उसने ये स्ट्रक्चर ब्रेक दिया है। तो ऑर्डर ब्लॉक का रूल्स क्या है हमारा कि जो भी स्ट्रक्चर ब्रेक करता है और जो भी लिक्विडिटी स्वीप करता है, तो यहाँ पे दोनों भी चीज़ है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये पूरी लिक्विडिटी थी, तो अगर प्राइस को आना है तो यहाँ पे प्राइस आई, ठीक है। अगर छोटा ऑर्डर ब्लॉक रहेगा तो आप डायरेक्टली एंटर कर सकते हो।
पर आपको कंफर्मेशन लेना है तो वेट करो सेकंड कैंडल का और फिर आप जो है वहाँ पे तो कैंडल क्लोज होने के बाद आप इंगल्फिंग के बाद जो है एंटर कर सकते हो। यहाँ पे इंगल्फिंग हुई तो आप वहाँ पे एंटर किया और प्राइस जो है डायरेक्टली ऊपर जाना स्टार्ट हो गई। और नेक्स्ट टारगेट आपका जो भी रहेगा वो जैसे कि आप यहाँ पे लिक्विडिटी है तो प्राइस आई तो ये वाला ऑर्डर ब्लॉक था, वहाँ पे आपने जो है आपका टारगेट क्लोज किया। तो ऐसा था ये दो जून का ट्रेड। तो यहाँ पे एंट्री, यहाँ पे स्टॉप लॉस था, यहाँ पे हमारा टारगेट था, क्योंकि बीच में जो है लिक्विडिटी थी। इसलिए मैं जो आपको प्रोसेस बता रहा हूँ जहाँ पे कि यहाँ पे मैं सेल साइड देख रहा था, यहाँ पे मैं सेल साइड देख रहा था कि तो ऐसा क्यों किया कि हम लोग जो सेल साइड के लिए देख रहे थे फिर अभी डायरेक्टली बाय साइड के लिए देख रहे हैं, तो इसलिए मैं जो आपको ये पूरा प्रोसेस बता रहा हूँ। तो अभी हम लोग जो है सेकंड ट्रेड देखेंगे। तो ये काफ़ी सिंपल था, यहाँ पे हायर हाई क्रिएट किया, हायर लो क्रिएट किया और ये सिक्योर हो गया क्योंकि यहाँ पे जो है प्राइस ने इसको लिक्विड स्वीप किया और डायरेक्टली ऊपर गई। ठीक है, तो हमको पता है कि इसके प्राइस तो हमको पता है कि इसके नीचे जो प्राइस है जल्दी जाएगी नहीं, तो ये बन गया स्ट्रॉन्ग लो। बीच में था इम्बैलेंस, वो इम्बैलेंस फुलफिल करने के लिए प्राइस जो यहाँ पे आई और फिर जो है ये स्ट्रक्चर ब्रेक किया। तो मैंने देखा यहाँ पे जो है हम लोग यहाँ पे एंट्री ले, ठीक है, तो प्राइस डायरेक्टली जो है यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक के नीचे क्लोज हो गई, तो वहाँ पे हमको एंट्री नहीं मिली। तो अगर आपने एंटर भी किया, ठीक है, तो ये वाला ऑर्डर ब्लॉक था, प्राइस वहाँ पे आई, रुकी और डायरेक्टली ब्रेक कर गई, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग जो है स्टॉप लॉस कंसिडर कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया। जो सेकेंड एंट्री थी हमारी वो थी यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे छोटा सा लिक्विड स्वीप हुआ और फिर ये भी स्ट्रक्चर ब्रेक किया और बीच में इम्बैलेंस भी था दोनों के बीच में। तो आपको मैं प्रॉपर ऐसे लाइन से नहीं समझा रहा हूँ क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा कि ऐसा प्रॉपर इम्बैलेंस ड्रॉ करने में, फिर ऑर्डर ब्लॉक ड्रॉ करने में, इसलिए मैं जो है सिर्फ हाथ से ही आपको ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ कि कहाँ पे इम्बैलेंस है, तो आप जो है समझ जाओ। फिर प्राइस आई, क्लोज हुई, ऊपर गई, फिर सेकेंड कैंडल पे आप एंटर कर सकते हो, ठीक है। और इम्बैलेंस जो है तो ऐसी सिचुएशन में आपको करना क्या है कि अगर ये ऑर्डर ब्लॉक है तो आपको जो है बीच में लिक्विडिटी बन रही है और अगर इम्बैलेंस भी रहेगा तो मोस्ट लाइकली कभी-कभी क्या होता है कि प्राइस वहाँ से रिवर्सल लेती है, क्योंकि जैसे सेम एंट्री यहाँ पे बनी है तो सेम एंट्री सेल साइड की भी बन जाती है। तो ये सीन है। इसलिए आपको जो करना क्या है कि आपको प्रॉपर जहाँ पे नेक्स्ट लिक्विडिटी एरिया है और नेक्स्ट ऑर्डर ब्लॉक है या फिर नेक्स्ट डिमांड जोन है, तो वहाँ पे आप जो है एग्जिट कर सकते हो पोजीशन अपनी। तो मैं आपको ट्रेल करने का टेक्निक बताया कि कैसे आपको जो स्टॉप लॉस है ट्रेल करना है। अभी थर्ड एंट्री देखेंगे तो अगर आपने पंद्रह मिनट पे देखा तो प्राइस जो है नीचे कंटिन्यू कर रही थी और यहाँ पे जो ये पूरा गैप था मार्केट में, तो हम लोग बोल सकते हैं कि प्राइस जो इसको रिएक्शन दे सकता है। तो गैप अप क्या होता है, तो गैप अप से प्राइस जो रिएक्ट क्यों करता है, क्योंकि अगर वहाँ पे उस गैप ने अगर स्ट्रक्चर ब्रेक दिया है, फॉर एग्जांपल इस गैप ने अगर स्ट्रक्चर ब्रेक दिया ये वाला, तो वहाँ से प्राइस जो है रिएक्ट कर सकता है, ठीक है। तो हमको पता है अगर कोई एंट्री एरिया होता है तो वहाँ पे हमारा टारगेट भी होता है। अगर कोई पोटेंशियल एंट्री एरिया है तो हमारा टारगेट भी हो सकता है, ठीक है। तो जैसे कि अगर यहाँ पे एंट्री बन सकती है बाई साइड की, तो हमारा सेल साइड का टारगेट भी वही होना चाहिए। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे काफ़ी सिंपल ट्रेड था। तो आपको जैसे पता है मैं इम्बैलेंस पे एंटर नहीं करता हूँ डायरेक्टली, मैं जो है ऑर्डर ब्लॉक पे एंटर करता हूँ। फाइव मिनट पे देखेंगे, ज़्यादा ईजी हो जाएगा देखने के लिए। तो इसके ऊपर ये वाला ऑर्डर ब्लॉक था, तो अगर मैं इसको और रिफाइन करता हूँ तो ये मिस हो जाएगा, तो इसलिए जो है वन मिनट पे नीचे जाता हूँ एंट्री करने के लिए।
तो यहाँ पे हमारी एंट्री हुई और जो हमारा नेक्स्ट इम्बैलेंस था ये वाला और उसके नीचे ऑर्डर ब्लॉक था, ठीक है। तो हमारा टारगेट था, प्राइस आई, यहाँ पे एंट्री हुई, टारगेट नीचे, ठीक है। ये देखेंगे सिंपल एंट्री, काफ़ी सिंपल। यहाँ पे अगर आपने देखा प्राइस जो है lower high, lower low, lower high, lower low, तो बीच में यहाँ पे लिक्विडिटी थी, प्राइस आई, तो प्राइस आई जिसने ये स्ट्रक्चर ब्रेक दिया, फिर ये स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ। तो सबसे ज़्यादा जो स्ट्रक्चर ब्रेक करता है वहाँ से प्राइस जो है नीचे आती है। एंट्री हुई हमारे यहाँ पे टारगेट। तो जैसे मैंने बोला जो हमारा एंट्री एरिया होता है सेल साइड का या फिर जो हमारा रिवर्सल का एंट्री होता है वहाँ पे टारगेट बुक करना सबसे बेस्ट चीज़ है। तो टारगेट रखने का सिंपल लॉजिक ये है कि जो भी लिक्विडिटी का नेक्स्ट पॉइंट रहेगा वो आपका टारगेट। तो तो अगर मैं आपको लाइव मार्केट में एसएमसी के ऊपर एंट्रीज लेके दिखा सकता हूँ तो आप खुद भी ले सकते हो। तो अगर आपको इंडियन मार्केट में या फिर फॉरेक्स में या फिर कोई भी मार्केट में अगर आपको एसएमसी सीखना है तो आप मेरा कोर्स परचेस कर सकते हो, जिसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है। निफ्टी का चार्ट है, प्राइस यहाँ पे लोअर हाई बना रही थी, लोअर हाई बना रही थी, लोअर लो बना रही थी, लोअर लो बनाया है, फिर जो है ये स्ट्रक्चर यहाँ पे ब्रेक हुआ। तो अभी आप अगर ठीक से देखोगे तो अब इसमें से इतने सारे ऑर्डर ब्लॉक है, फिर हमने यही क्यों चूज़ किया? तो ये लोअर हाई, अगेन ये लोअर हाई, और फिर ये स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ और बीच में जो है लिक्विडिटी बनी। तो अगर प्राइस बहुत तेज़ी से आ रही है फिर एंटर करना है, नहीं करना है। जैसे मैंने बोला कि वेट करो, थोड़ा सा रिस्क रिवार्ड में फ़र्क पड़ जाएगा। इससे होता क्या है, आप जो है गलत ऑर्डर पे एंटर करने से बच जाते हो। तो यहाँ पे लिक्विडिटी बनी, प्राइस नीचे आई, तो डायरेक्ट एंट्री हमने नहीं किया क्योंकि जैसे प्राइस थोड़ा सा ऊपर गया फिर यहाँ से रिएक्शन दिया, फिर यहाँ पे एंट्री की, ठीक है। प्राइस यहाँ से फिर डायरेक्टली जो है ऊपर गई। तो नेक्स्ट जो भी इम्बैलेंस लिक्विडिटी और ऑर्डर ब्लॉक रहेगा जहाँ पे, वहाँ पे आपका टेक प्रॉफिट होना चाहिए। जैसे यहाँ पे अगर आपने देखा लिक्विडिटी है पूरी, प्राइस डायरेक्टली ऊपर गई क्योंकि यहाँ पे इम्बैलेंस है, अगेन लिक्विडिटी है और अगेन ऑर्डर ब्लॉक भी है। यहाँ पे कोई एंट्री हुई नहीं। तो ऐसे सिचुएशन में आपको कैसे एंटर करना है, फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे एंटर कर रहे हो, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे चार्ट देखोगे तो सब लोग यहाँ पे सोचेंगे कि यहाँ से जो है सेल की एंट्री लेता हूँ, ठीक है। प्राइस आई, हमारा सेल का स्टॉप लॉस जो हिट किया, फिर प्राइस नीचे गई। तो यहाँ पे हम लोग, तो यहाँ पे मैं बाई साइड की एंट्री लेने वाला था, पर प्राइस ने जो है और ब्लॉक को टच नहीं किया और डायरेक्टली जो है प्राइस ऊपर जाना स्टार्ट हो गई। तो उसके बाद हमारी सेकंड एंट्री कहाँ पे बनती है, ये हाई ब्रेक हुआ, बीच में लिक्विडिटी थी, आपकी एंट्री कहाँ पे बनेगी, यहाँ पे। आपको स्टॉप लॉस कैसे ट्रेल करना है, अभी ये हाई ब्रेक हुआ, ठीक है, उसके बाद ये हाई ब्रेक हुआ, स्टॉप लॉस आपको इसके नीचे ट्रेल करना है, फिर ये हाई ब्रेक हुआ, उसके नीचे स्टॉप लॉस ट्रेल करना है। तो जो भी हायर हाई का स्ट्रक्चर बनेगा उसके नीचे जो आपको है स्टॉप लॉस ट्रेल करना है। ट्रेल किया, हाई ब्रेक हुआ, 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 ट्रेल किया, यहाँ पे ट्रेल किया, ये हाई ब्रेक हुआ, यहाँ पे ट्रेल किया। तो आप ऐसी पूरी मूव जो है कैच कर सकते हो। तो आपको करना क्या है, सिंपली हायर लो के नीचे जो है आपको इसको लेके जाना है। तो आपको सिंपली करना क्या है, हाई लो के नीचे आपको स्टॉप लॉस ट्रेल कर देना ऊपर, ठीक है। आपको नहीं पता वहाँ से कितना ऊपर जाएगा, पर आप एक प्रोटेक्टेड सेटअप पे रह रहे हो एज़ कंपेयर टू कि आप दस पॉइंट छोड़ के चल रहे हो, तो उससे आपको पता नहीं कि कहाँ पे एग्जैक्टली प्राइस रिटर्न आ सकते हैं। पर अगर वो लो ब्रेक होता है तो मोस्ट लाइकली रिवर्सल आएगा, ठीक है। हो सकता है लिक्विडिटी स्वीप हो जाए, पर हो सकता है कि आप जो है ज़्यादा बेटर प्लेस में हो अगर आप लो के नीचे स्टॉप लॉस ट्रेल कर रहे हो। तो कोई भी बेसिक थ्योरी जो हम लोग पढ़ते हैं एसएमसी में कि ये हायर हाई होता है या हायर लो होता है, वो क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि हम लोग जो है ऐसी चीज़ों के लिए उसको यूज़ कर पाए। तो और एक एंट्री हम लोग जो है चेक करेंगे यहाँ पे। तो ऐसे टाइप की वीडियोस जो है मैं और पोस्ट करूँगा आगे, ठीक है। इसके लिए लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। अभी ये वाला एंट्री था, इसमें क्या सीन था अगर आपने देखा तो अभी यहाँ पे देखेंगे तो ये जो एंट्री हमने ली थी, सिंपल लॉजिक था, प्राइस ने यहाँ पे स्ट्रक्चर ब्रेक किया, यहाँ पे स्ट्रक्चर ब्रेक किया था, तो ये डी का हाई है, ये उसका लो है, ठीक है। तो प्राइस ने ऊपर स्ट्रक्चर ब्रेक किया, तो मैं ये सोच रहा था कि इस वाले ऑर्डर ब्लॉक से प्राइस जो है रिएक्ट करेगी ऊपर की तरफ, पर ऐसा हुआ नहीं। प्राइस ने यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस हिट किया, ठीक है। पर यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे ट्रेंड लाइन लिक्विड बनी थी और यहाँ पे इम्बैलेंस भी था। अगर आपने यहाँ पे देखा तो यहाँ पे इम्बैलेंस था। प्राइस आई, डायरेक्ट एंट्री हुई नहीं, जैसे ये कैंडल क्लोज हुई तो हमने यहाँ पे एंट्री लिया और जो है टारगेट हमारा था नेक्स्ट वाला, क्योंकि सेम जो चीज़ थी यहाँ पे इम्बैलेंस था बीच में, इसके इसके यहाँ पे जो है डिमांड जोन था, मतलब next order block. Price आई, टैप के ऑर्डर ब्लॉक को, और फिर जो यहाँ पे हमारा टेक प्रॉफिट था। अभी इसी को अगर हम लोग सेकंड टाइम फ्रेम में देखेंगे तो आपको दिखेगा यहाँ पे, तो इसका और मैं आपको डिटेल में एनालिसिस बताता हूँ। प्राइस आई तो सेम जो चीज़ है हमने पहले देखा था वही चीज़ जो है फिफ्टीन सेकंड्स के ऊपर भी हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हमारा जो स्टॉप लॉस हिट हुआ, तो यहाँ पे प्राइस जो है चेंज ऑफ कैरेक्टर कर रही है, ठीक है। ये लोअर हाई था, ये लोअर हाई था, यहाँ पे अगर आपने देखा ये लोअर हाई था, ये लोअर हाई था और लोअर हाई यहाँ पे ब्रेक हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद हुआ चेंज ऑफ कैरेक्टर, ओके। तो अभी यहाँ पे चेंज ऑफ कैरेक्टर हुआ है, तो यहाँ पे दो ऑर्डर ब्लॉक्स हैं, ये पूरा ऑर्डर ब्लॉक है, अगर देखा जाए तो ये पूरा ऑर्डर ब्लॉक है जिसने ये लिक्विडिटी जो है स्वीप किया है, ठीक है। उसके अंदर का जो ऑर्डर ब्लॉक है जिसने स्ट्रक्चर ब्रेक किया वो ये वाला है, तो उसके अंदर दो ऑर्डर ब्लॉक्स है, ये ओरिजिन और ये बीच वाला, ठीक है। तो हम लोग ये पूरा जोन एज अ कंसिडर कर सकते हैं एंट्री के लिए। तो फिर हुआ क्या, तो वही सीन है कि आप जितना अंदर जा सकते हो पंद्रह सेकंड तीस सेकंड, उतना आपको जो है एंट्री और अच्छी मिलेगी। पर अगर आप वन मिनट पे करोगे तो आपको ज़्यादा सिंपल दिखेगा, तो आपको ज़्यादा नीचे का टाइम फ्रेम यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आप वन मिनट टू मिनट से ही आप ज़्यादा क्लियरली देख सकते हो। अभी मैं तीन मिनट का चार्ट लगूंगा तो आपको ज़्यादा क्लियरली दिख जाएगा, ठीक है, as compare to one minute.
तो अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, एक एक टाइम फ्रेम ऊपर की तरफ जाना है। फॉर एग्जांपल अगर आपको वन मिनट पे ज़्यादा कंफ्यूजिंग लग रहा है तो थोड़ा सा ऊपर जाओ, अगर दो मिनट पे ज़्यादा कंफ्यूजिंग लग रहा है तो तीन मिनट पे जाओ। अभी तीन मिनट पे मुझे इतना ज़्यादा दिख रहा नहीं है तो मैं क्या करूँगा, फिर से दो मिनट पे आऊँगा। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि हाँ ये ग्रीन कलर का और कैंडल है, यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक है, तो ये आपका नेक्स्ट जो है टारगेट है। अभी टारगेट क्यों, क्योंकि अभी अगर आपने दिन के हिसाब से देखा, ठीक है, ये तो आप चार पाँच दिन का डाटा देख रहे हो, पर यहाँ पे अगर देखा आपने तो ये सिर्फ एक दिन का डाटा है। यहाँ पे प्राइस ने ये लो ब्रेक किया है तो प्राइस जो है कंटिन्यू कर सकती है नीचे की तरफ। तो जैसे हम लोग जो है सेल साइड की एंट्री देखते हैं, फॉर एग्जांपल अगर हमने ये ऑर्डर ब्लॉक नहीं देखा होता तो हम लोग यहाँ पे ऑफकोर्स सेल साइड की एंट्री देखते हैं, तो उसमें क्या होता, यहाँ पे लिक्विडिटी ऑर्डर ब्लॉक जिसने स्ट्रक्चर ब्रेक दिया, तो यहाँ पे स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ यहाँ पे, तो ये मिटिगेट हो चुका था, तो उसके ऊपर का ऑर्डर ब्लॉक आ जाएगा, ठीक है। तो ये ऑर्डर ब्लॉक था, बीच में इम्बैलेंस था, तो आपने यहाँ पे सेल की एंट्री ले सकते थे और नीचे आपने एंट्री लिया होता था। पर अगर आपने एक एंट्री दिन में लिया है तो आपको सेकेंड एंट्री लेने की ज़रूरत नहीं है, पर आपको लेना है तो आप ले सकते हो, वो भी कम रिस्क से। तो यहाँ पे हम लोग जो देखेंगे, तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे लॉजिक क्या था ट्रेड के पीछे। तो अभी ये जो है बैंक निफ्टी का ये ट्वेंटी एट जून का चार्ट है, तो लॉजिक काफ़ी सिंपल था। यहाँ पे यहाँ पे जो एक गैप ने जो है स्ट्रक्चर यहाँ पे ब्रेक किया, तो जैसे गैप ने स्ट्रक्चर ब्रेक किया तो बीच में काफ़ी सारी लिक्विडिटी थी, ठीक है, ऊपर भी लिक्विडिटी प्राइस बना रही थी। तो यहाँ पे जब मैंने चार्ट देखा तो प्राइस ऑलरेडी इस वाले जोन से जो है रिएक्शन दे चुकी थी ऊपर की तरफ, तो यहाँ पे कोई पॉइंट नहीं था, ठीक है। जब मैंने चार्ट देखा तो यहाँ पे ऑलरेडी जो है रिएक्शन हो चुकी थी। फिर उसके बाद जो हमको यहाँ पे एक छोटा सा चेंज ऑफ कैरेक्टर मिला, फिर जैसे प्राइस ने इस वाले ब्लॉक को रिटेस्ट दिया तो हमने यहाँ पे एंट्री लिया, ठीक है। और टारगेट जो हमारा था वो था नेक्स्ट वाला डिमांड जोन, जैसे कि ये वाला था, ये वाला जो डिमांड जोन था वो हमारा नेक्स्ट डिमांड जोन था। प्राइस आई वहाँ से डायरेक्टली प्राइस जो ऊपर की तरफ क्लोज हुई, तो हम लोग जो है ट्रेल करते करते ऊपर की तरफ हमने इसको कैच किया। तो अभी ऑफर चल रहा है, तो आप जो है क्लेम करने के लिए वहाँ से अपना Naruto FX app download कीजिए और वहाँ से आप जो है कोर्स परचेज कर सकते हो। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको वीडियो ये हेल्पफुल लगा हो तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और ख़ुद भी, और लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए।